इस्टूरंट्स असलाव वालेकुम वेलकम टू मैं मैंत्मेटिक्स चनल एंब एसटूरंट्स आज हम शुरू कर जा रहे हैं टेंथ किलास के लेक्चर्स की सिरीज और उसमें जो फर्स्ट चैप्टर है वो है सेट बैसिकली आप सभी से फैमिलर होगे पर फिर भी मैं आपको को रिवाइस कराता चलो जैसे कि हम अपनी डेली लाइफ में कुछ फ्रेज सुनते हैं जैसे के बंच आप कीज अफ्लो का बर्स और पेक आफ कार्ट्स और फ्लो का शीप्स और किर्के टीम और ग्रूप बोईज मिन्स चाब्यों का गुच्छा या पंच्छों का जुंड यह पेक आफ कार्ट्स या अप शीप्स का जुंड या एक के टीम यह एक गुरूप का ऐसे इसनान पहलुप में हम सुनते हैं और यह सारे वर्ट्स है मिन्स गुरूप बंच फिलोक पेक टीम यह यह प्लोप यह सारे वर्ड़ हम यूज़ करते हैं किसी क्लेक्शन को देनो है तो सेट की जो definition है means collection of well defined and distinct objects are elements is called set means a collection जो well defined हो और distinct हो उसे हम कहते हैं set अगर कोई भी collection इन दो words को satisfy करते हैं मिस well defined को और distinct को satisfy करती है तो वह collection होती है वह set कहलाती है तो इससों साइज देखते हैं सबसे पहले तो well defined हम किसे कहते हैं तो इस से आये देखते हैं वैल डिफाइनय ग Philadelphia आय कहता है योडिफाइनТर्ट सेक्ट्स में आये गा और तो 100 से कुछ से सेंटेंस दिए हैं तो आई देखते एक से क्सी क्या यह वैल डिफाइन नहीं पहला बादे संटेंस से All the सारे नाइचरल नंबर जो लेस्टेंट टॉलिव वह तो हाई देखते हैं किया यह वैंड इफाइन है यह नहीं है कि तो हम इसे कैसे पता चलेके वैंडेफाइन है किया इस collection में 30 नंबर आएगा means all nature number आप है 21 529יתי9 थिर्या आईगा बोलगे क्या है मिन्स आप ईडिंटिफाय कर रहे हो कि कौछouse इस collection में कांप से नहीं आएंगे चली रहा है कि कौछ से डेक्ष आएंगे और कौन से नहीं आएंगे एस को अच्छा लगे कोई फॉय बूगल से करते सेंट्री करतीज नहीं है नहीं नहीं है यह उक्ते Mysore और को एच्छे लग है है तो यह जो सेंट्ट müहत के आचरार लगते हैं कि किसी को इस वए डिटाइन यह हमारे टाइर ऊहीं है तो ध्यां यह उस्टेर चाते हैं मिछ सट्फ ही डिया इंस फोलेम नहीं हैं हमारे सोलर सिस्टपम कॉन से प्लेंट आईंगे कुं से नहीं है कि ऐस सेदट में सन आएगा आप बोलोगे नहीं क्योंकि सम प्लेंट साहिए नहीं के सब्सक्रों आईगा आतना हाई प्लेंट। आएगा आप लोग यह मिन्स हम आइडेंटिफाय कर पा रहे हैं कि इस कलेक्शन में कौन से एलिमेंट्स आएंगे कौन से नहीं आएंगे तो यह जो हमारा सेंटेंस है यह हमारा वैल डिफाइन है हैं मैं और ऑफ्स से सेट आ वाविल्स आफ इंगल्स अल्फाबेट मिसंधिंगुल्ट's वाविल्स अल्फाबेटion टश्यक्टे 2ale देखते हैं किया यह जबर लोगे लाएगा आता है थो कॉन से में आएंगे कौं से नहीं आ हमें पता चल रहा है तो है लियों देख देखते हैं हम किसे कहते हैं तो इसुरे यह दृटस्ट आये में किसे कहते हैं तो यह देखते हैं सारफ और निले लिए लेंटने है कलए गश sales आसे उसमें अम टेसमें 9 तक हैं तो क्या चेक करते हैं कि आप बोलो के नहीं तो यह को लाइंट बने नहीं violence स्थमें को जो घोले तो यहं जो रोतरी नहीं क्योंकि अरीपिट ना हो गैसे कि हम एक अग्जंब्ल लेते थे लेते हैं देंग और यह तो यह तिले तो एक सोर करते हैं। दिए क्या ज्क ब्लब ऑन कि ए पर एंप पहला है। हें गहां हो रहा है हुआ है। यह जो कलेक्शन में साफ यह तो हम इंटिफाइड कर पा रहे हैं को से आपके स्कूल में तो बैसिकली यह वेल डिफाइड भी और डिस्टिंग भी है क्यूंकि आपको पता है कौन से स्कूल मेट के टीचर है और आभ समय रिपीट नहीं हो रहे हैं तो यह मारे है कलेक्शन वेल डिफाइन है किसार जो हम बौश सब्सक्राइब करिक सैज घंप होना जो की ऐसके मेंबस वेलिमेंट केंब करते हैं और करली ब्रेकेट या मिटल ब्रेकेट से हम उसके सेट के अंदर लिखते हैं और कामा से सब्सक्राइट करते हैं तो यह मैं एक्जेम्पल गिवन है दा से आफ फर्स्ट पाइव लेटर साफ इंगलिश अलफाबेट तो उसे इसका मतलब है और यह जो से मटल है इसे हम पढ़ते हैं इसका मतलब है अगर कोई कोई elements उसे से से बिलोंग करेगा तो हम यह सेंबॉल का इस सेंबॉल को लिखेंगे और इसका मतलब है बिलॉंग करेगा अगर कोई कोई element उस collection से यह से बिलॉंग नहीं करेगा तो उसे हम इस तरह सब्सक्राइब अगर f कोई element है यह ड़नाट बिलॉंग करेगा तो इसका मतलब है यह और इसे हम रीड करते हैं मेंस डज नाट बलॉंग टू और इसका मतलब डज नाट बिलॉंग टू मिंस एफ जो एलिमेंट है वो इस कलेक्शन जाए बलॉंग नहीं कर रहा है या जी, does not belongs to set A, या एक और example लेते हैं, B is equal to 2, 3, 4, यह हम collection given एक से, यह हमारे कोई set है, तो अगर एक element जो है, वो इस collection दे बिलॉंग करेगा, तो इस तरह से हम लिखेंगे, means 2 belongs to set B, या 3 belongs to set B, अगर कोई element इस collection से belong नहीं करेगा, तो उसे हम इस तरह से रिखेंगे, means 5 है, वो does not belongs to set B, means इस collection में 5 का element ही नहीं, तो वो जो 5 है, वो इस collection से belong नहीं करेगा, तो उसे हम इस तरह से रिखेंगे, और इसका मतलब है, does not belongs to, तो यह था set, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा